नमस्कार Career Point University Hamirpur Himachal Pradesh में आप सबका स्वागत है। मैं डॉक्टर बिंदु शर्मा और आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योगा एंड आयुर्वेदा में ख्याति प्राप्त कर चुके वेरियस ऑर्गेनाइजेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष various IPS, IAS and Supreme Court जजेस and former President of India के स्पेशल yoga trainer रह चुके डॉक्टर Ram Avtar जी। यहाँ मैं बता देना चाहती हूँ कि डॉक्टर Ram Avtar जी हमारे Career Point University Hamirpur में एज अ Adjunct Faculty कार्यरत हैं department of yoga and Ayurveda में। इन्हीं शब्दों के साथ मैं सबसे पहले स्वागत करना चाहूँगी डॉक्टर Ram Avtar जी का। Sir, welcome to the session.
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम जी आपका। और मेरे को भी कैरियर पॉइंट विश्वविद्यालय में आने का सौभाग्य मिला है। मैं अपने तहे दिल से विश्वविद्यालय के सभी पदाधिकारी गणों का, वाइस चेयरमैन जी का, रजिस्ट्रार साहब का, इन सभी का तहे दिल से मैं धन्यवाद करता हूँ। और आपके बीच में आकर के मेरे को अति प्रशंसा हो रही है और इसमें जो भी आप हम मिलकर के कुछ चर्चा करेंगे ताकि हम योग और आयुर्वेद में आगे तक ऊंचाइयों तक जा सकें।
सर, आज की चर्चा में सबसे पहला क्वेश्चन जो कि योगा एंड आयुर्वेदा से रिलेटेड है कि योगा और आयुर्वेदा हमारी दैनिक जीवन में क्या महत्व रखती है?
आज का जो समय है, वैसे तो स्वास्थ्य के प्रति बहुत जागरूकता आ चुकी है। प्रातःकाल हम देखते हैं कहीं भी पार्कों में जाते हैं तो वहाँ पर योग आसन करते हुए नजर आते हैं पार्कों में। घरों में भी जब से कोरोना हुआ है, जो वनौषधियाँ आयुर्वेद की जो चीज़ें होती थी, घर में जो किचन की चीज़ें होती थी, उनको पहले अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता नहीं थी, लेकिन कोरोना के बाद से और कोरोना के समय में जो आयुर्वेद की जो चीज़ें हैं, जो घर में किचन में हैं, उनको जैसे दालचीनी है, लौंग है, अजवाइन है, आपका जीरा है, धनिया है, ये सभी चीज़ें जो घर में यूज की जाती हैं वो सब हमारे स्वास्थ्य के प्रति बहुत लाभकारी होती हैं। हम सुबह प्रातःकाल शौच आदि से निवृत्त होकर के यदि आधा घंटा हम योग कर लें तो जैसा सभी को जानकारी है कि योग भगाए रोग, योग आसन हम करेंगे तो हम अपने शरीर को स्वस्थ रखेंगे और योग जीवन को जीने की कला है।
सर, हम आगे आपसे ये जानना चाहते हैं कि अगर कोई student yoga and Ayurveda stream opt करता है तो उसके लिए फ्यूचर में क्या अपॉर्चुनिटीज़ रह सकती हैं?
मैडम जी, आपने बहुत अच्छा ये सवाल किया है, क्योंकि सभी को ये लगता है कि योग और आयुर्वेद करके हमें फ़ायदा क्या होगा, हम कहाँ रोजगार पाएंगे, ये सभी को एक चिंता है और हमारे जो छात्र हैं उनके पेरेंट्स को भी ये चिंता रहती है। लेकिन आज वो चीज़ बदल चुकी है। उदाहरण के तौर पर जैसे योग को कहते हैं कि योग करने से सर्वांगीण विकास होता है, शारीरिक विकास होता है, मानसिक विकास होता है, नैतिक विकास होता है, चरित्र का निर्माण होता है और बहुत बड़ा जो आज के समय में है भौतिक विकास, अर्थात व्यापार और जीवन का जो सबसे बड़ा महत्व है वो है आध्यात्मिक विकास। तो यहाँ पर हमारे जीविका की बात आ रही है तो आपने देखा होगा योग रामदेव स्वामी जी ने करके दिखाया और आज किसी भी व्यवसाय में इतना पैसा नहीं है जो हमारे देश के स्वामी रामदेव जी ने योग के माध्यम से इसको बिजनेस बना दिया है, इसको पैसा कमाने का, एक जीवन को जीने का अच्छा एक साधन बना दिया है। उसी तरह से आयुर्वेद का भी यदि सही जानकारी किसी को हो जाए तो जो हमारे देश में जगह जगह पर रोडों के किनारे किनारे जो जड़ी बूटियां हैं उनका ज्ञान आपको हो जाए तो उससे भी आप, आप बहुत बड़ा व्यापार कर सकते हैं।
सर, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस एंड ऑर्गेनाइजेशंस के नाम बताइए जिनमें स्टूडेंट अपना फ्यूचर देख सकते हैं कोई भी योग एंड आयुर्वेदा स्ट्रीम में अपनी डिग्री प्राप्त करने के बाद।
आपका जो प्रश्न है बहुत अच्छा है, क्योंकि घर वालों को, बच्चे के जो पेरेंट्स हैं उनको यही परेशानी होती है कि डिप्लोमा तो हमारा योग का आयुर्वेद का कर लेंगे बच्चे, लेकिन वो नौकरी के लिए कहाँ जाएंगे। आज हमारे देश के माननीय जन जन के प्रिय नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये करके दिखा दिया है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में इसका एक व्यापार भी बना दिया है योग का और आयुर्वेद का। अभी दो दिन पहले ही गुजरात में जामनगर में आयुर्वेद के बारे में उन्होंने उद्घाटन किया है। सभी की निगाह हमारे देश की तरफ है। इसी तरह से योग के लिए जो भी योग का डिप्लोमा करेंगे, माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा सभी प्रांतों में, सभी विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में, कॉलेजों में योग की अध्यापक की भर्ती करने का प्रारंभ चालू कर दिया है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात, कई सारे प्रांतों में यह चालू भी हो गया है, भर्ती भी चालू हो गई है। तो आज इसकी डरने वाली बात ही नहीं रही। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर इसकी डिमांड हो गई है। एक सौ बानवे देशों में जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनता है, सभी देशों में इसकी बहुत सारी ज़रूरत है और हमारे पूरे देश के लिए योग शिक्षा का बहुत ही आवश्यकता है, क्योंकि योग शिक्षा से ही सर्वांगीण विकास तो होता ही होता है, लेकिन अपना स्वास्थ्य सबसे अच्छा होता है, संस्कार अच्छे आते हैं। आज योग के डिप्लोमा करने के बाद में केवल विद्यालयों में नहीं, इनको हॉस्पिटलों में भी भर्ती हो रही है। वहाँ योग थेरेपी जो जानता है इसे भी चिकित्सा हो रही है। उसी तरह से आयुर्वेद की भी हर अस्पताल में डॉक्टर्स के रूप में भी लग रहे हैं, फार्मेसी के रूप में लग रहे हैं। जो बड़ी बड़ी हमारे देश की जो फार्मेसियाँ हैं, वैद्यनाथ हैं, डाबर है, दूसरे हैं, महर्षि पतंज, महर्षि पतंजलि है, महर्षि एक और आयुर्वेद फार्मेसी है, महर्षि नोएडा वाली, इन सब में बहुत डिमांड है। तो आज घबराने वाली बात नहीं है, बल्कि जितने भी व्यापार हैं उन सबसे ज़्यादा योग और आयुर्वेद ही आज अग्रणी है।
Sir Career Point University Hamirpur भी योग एंड आयुर्वेदा के कोर्सेज ऑफर कर रहा है, तो आपके विचार में Career Point University योग और आयुर्वेदा में शिक्षा के संबंध में और संस्थानों से कैसे अलग है?
मेरा जीवन योग और आयुर्वेद में ही पूरा हुआ है। 74 से मैं इस लाइन में रहा हूँ और फर्स्ट जनवरी 83 से गवर्नमेंट के रूप में मैं योग शिक्षा के क्षेत्र में कार्य किया और मैं दिल्ली गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट अफसर रहा और नेशनल स्कूल गेम्स का एस जी एफ आई का मैं ऑब्जर्वर हूँ ऑल ओवर इंडिया का। रिटायरमेंट के बाद में भी मैं देख रहा हूँ ये। और करीब हमारा लास्ट ईयर भी हमने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया था, जिसमें World record बनाया था। एक लाख सात सौ गाँवों से ज़्यादा गाँव को आयुष मंत्रालय के साथ जुड़ करके वो लाइव दिखाया था। और जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने भी यूएन में जो 21 जून को अपनी स्पीच दी थी, उसमें तीन बार हमारे इस एकल योग फाउंडेशन ऑफ इंडिया का नाम लिया है। कहने का तात्पर्य यह है कि मैंने करीब 15-20 यूनिवर्सिटी जो देश की बड़ी-बड़ी विश्वविद्यालय हैं उनके साथ मैं जुड़ा हुआ भी हूँ, एकल के माध्यम से भी और अपने माध्यम से भी। लेकिन यहाँ आकर मैंने जो देखा, इसका जो नाम ही है कैरियर पॉइंट विश्वविद्यालय, जो कैरियर को बनाने वाली चीज है। यहाँ के जो भी स्टाफ है, ऐसा स्टाफ मैंने नहीं देखा। जो विश्वविद्यालय के विद्यार्थी हैं, इस तरह के अनुशासन में मैंने दूसरी जगह नहीं देखा। पारिवारिक माहौल मैंने यहाँ पर देखा। यहाँ के वाइस चांसलर जी हों, चाहे रजिस्ट्रार साहब हों, माननीय श्री डॉक्टर संजीव शर्मा जी, और यहाँ के जितने भी प्रोफेसर्स और जिनके संपर्क में बच्चों के आया हूँ, यहाँ जो अनुशासन, जो चरित्र और संस्कार जो यहाँ मैंने देखे हैं, वो दूसरी जगह नहीं देखा है। इस करके मैंने भी अपना एक प्रेम सुख इंटरनेशनल चैरिटेबल ट्रस्ट है, इस विश्वविद्यालय के साथ में एक एमओयू तैयार किया है, जिसमें हम योग के क्षेत्र में और आयुर्वेद के क्षेत्र में जो देश में नहीं पूरे दुनिया में उस तरह की रस रसायन की जो औषधियां हैं आज तक नहीं बनी है, कोई कंपनी नहीं बनाती है, उसको बनाने का इस विश्वविद्यालय के साथ में जुड़ करके, क्योंकि जो मैंने अनुभव यहाँ किया कि यहाँ सबसे अच्छा माहौल है, यहाँ अनुशासन है, यहाँ जो कहते हैं वो करते हैं, इस करके ये दूसरे विश्वविद्यालयों से ज़्यादा अच्छा यहाँ का कैरियर है, नाम इनका कैरियर है, इन बच्चों का कैरियर अवश्य अच्छा होगा। इसलिए मैं यहाँ के विश्वविद्यालय को और उनके सारे समस्त स्टाफ को, वाइस चांसलर साहब को, रजिस्ट्रार साहब को, सभी को मैं नमन करता हूँ, नमन करता हूँ, नमन करता हूँ और इन्हीं शब्दों के साथ में इस विश्वविद्यालय के साथ में जुड़ करके कार्यरत रहने का कोशिश करूँगा।
सर धन्यवाद, आज आप हमारे साथ जुड़े अपना कीमती समय निकालकर और Career Point University के विद्यार्थियों को भी अपना योग से रिलेटेड, आयुर्वेदा से रिलेटेड ज्ञान बांट रहे हैं, उसके लिए Career Point University Hamirpur आपका सदा आभारी रहेगा। Thank you sir.
आपको विशेष का धन्यवाद क्योंकि आप हमारे साथ जुड़े हैं और योग और आयुर्वेद के लिए जो एक चिंतन आप लोगों ने किया है उसके लिए मैं पुनः नमन करता हूँ।